भाई लोग, आज से ठीक एक साल पहले KGF ने जो रिकॉर्ड्स पे रिकॉर्ड्स बनाए थे, अरे रिकॉर्ड्स छोड़ो, KGF 2 ने जो लोगों के दिलों में जगह बनाई थी और हाइप भी बनाई थी अबाउट चैप्टर 3, आज ठीक एक साल बाद KGF 3 का ऑफिशियल Announcement आ चुका है। कहां है? अरे ढूंढने से तो मुझे भी नहीं मिला। जब होम्बाले की तरफ से एक वीडियो जारी किया गया 1 year of KGF chapter 2, तो मुझे लगा कि बस एक साल कंप्लीट होने की खुशी में बस एक रिवीजन टाइप वीडियो होगा, बट ना, ये वीडियो बस रिवीजन वीडियो मान के अगर आप लोगों ने स्किप कर दिया तो बड़ा पछताना पड़ेगा बॉस। 2 मिनट 5 सेकंड के इस टीजर में शुरुआत तो ऐसे ही होती है कि वो एक रिविजिट करवा रहे हो और even first and second part के मेन मेन क्लिप्स भी दिखाए जाते हैं, बट मेरी नजर रुक गई 35वें सेकंड पे, जहां लिखा था where was Rocky from 1978 to 1981। कुछ याद आया? यही वो साल थे जो चैप्टर 2 में स्किप कर दिए गए थे और लोगों को सोचने पर मजबूर कर दिया था कि यार ये वाले साल स्किप क्यों कर दिए गए। तो भाई लोग, उसी की हिंट यहां इस टीजर में दी गई है कि आने वाला चैप्टर 3 में भी उसी 3 साल पर बेस्ड होगा और इवन उसके बाद में लिखकर आता है कि mother of all collisions is yet to be witnessed. मतलब जो कुछ भी अब तक आपने चैप्टर 1 या 2 में देखा होगा वो बस पूरे स्टोरी का चुल्लू भर पानी था। अभी तो पूरा समुंदर बाकी है मेरे दोस्त, कि कैसे रॉकी ने उन 3 साल में अपने आप को इतना बड़ा बना दिया कि वो हर किसी के खिलाफ पूरी ताकत के साथ खड़ा हो सके। और टीजर के लास्ट में आपको याद दिलाया जाता है अबाउट क्रेडिट सीन, जिसमें चैप्टर 3 के बुक का ग्लिम्स हमें दिखाया गया था और जब वो दिखा था भाई साहब पूरा थिएटर चिल्लाया था। और उसी को कंटिन्यू करके लिखा आया that promise will be kept, was the promise kept. अब यहां कौन से प्रॉमिस की बात हो रही है? इवन लास्ट में चैप्टर 3 का 3 भी हमें फोकस करके दिखाया जाता है। सो that means chapter 3 बहुत जल्द आपको मिलने आ रहा है, but what was the promise जिसके बारे में यहां इस टीजर में दिखाया गया। अब मेरे हिसाब से मुझे लगता है कि it's all about mother's promise, जो प्रॉमिस उसने अपने मां से किया था कि दुनिया का सारा सोना वो अपने मां के कदमों में लाकर रख देगा। लेकिन जैसा कि हमने लास्ट पार्ट में देखा था कि रॉकी तो पूरा सोना लेकर डूब गया, पर उसके बाद क्या हुआ या उन 3 सालों में क्या हुआ वो हमें नहीं दिखाया गया। सो जो क्रेडिट सीन लास्ट में दिखाया जाता है वहां साफ-साफ बोला गया था कि 1978 से लेकर 81 तक रॉकी ने 16 देशों में बहुत सारे क्राइम किए थे, जिसमें से एक यूएसए भी था और सीआईए की फाइल रमिका के हाथों में 3 महीने पहले ही लग गई थी, जिसकी वजह से रॉकी कौन है और उसका खात्मा करना क्यों जरूरी है वो सब उसको ऑलरेडी पता था। तो उसी पर आगे आने वाले चैप्टर पर फोकस किया जाएगा एंड I hope कि चैप्टर 1 और 2 से भी बेहतर और लार्जर देन लाइफ ये फिल्म बने। बाकी आपके क्या विचार है चैप्टर 3 को लेकर मुझे कमेंट में जरूर बताना। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय। मैं तो भाई एक्साइटेड हूं इस चैप्टर 3 के लिए, इसका जल्दी से कोई टीजर वगैरह आ जाए बस।